हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक माई चैनल आज मैं आपके साथ कांजी वरे की रेस्पी सेर करने वाली हूं यह रास्थान की रेस्पी है मारवारियों की रेस्पी है इसे बहुत ही पसंद से खाया जाता है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है बस इसमें थोरी सी टाइम टेकिं लगती है लेकिन यह बनती बहुत ही अच्छी है और इसे बहुत ही तरी अलग लग तरीके से बनाए जाते हैं कहीं पर उरत की दाल से बनाए जाती है कहीं पर दोनों दाल मिक्स करके बनाए जाते हैं आज जो मैं बताने वाली हूं वो मैं उरत की दाल से बताऊंगी इसे आ और कमेंट कीजिए चैनल बढ़ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए मैं ये कांजीवरे की रेस्पी इस्पेसल हुली के लिए लेकर आई हूँ तो फ्रेंड आप होली पे जरूर ट्राई कीजिए बहुत ही सिंपल है बनाना ये और देखने में भी अच्छा लगता और खाने में बहुत ही टेस्टी है और इसके जो पानी होते हैं ये हमारे डायेशन के लिए काफी हिल्फुल होते हैं तो इसे ऐसे भी लोग बना करके खा हैं क्योंकि जो पानी बनता है उसमें जो मशाले यूज किये जाते हैं और जिस तरीके से रखा जाता है वह हमारे हिल्फ के लिए भी काफी अच्छा होता है और यहां पर इसके बनाने के लिए पहले सबसे पहले मैंने आपर पानी ले लिया है उसे मैंने एक भंगोनी में पहले हम पानी को अच्छे से गरम करेंगे पानी को गरम के आप बॉल करना है हमें और बॉल करके हमें इसे साइड में ठंडे होने के लिए तो यहां पर मैंने चड़ा दिया है चलिए से गरम होने देते हैं और जब यह अच्छे से बॉल हो जाएगी तो हमें इसे तो यहां तो यहां पर मैंने एक चमच में ले रही हूं है, तीली वाली मस्टर्ड, सीड और आधे चमच में लूँगी ब्लैक वाली जिसे हम राई बोलते हैं, तो वो राई मैंने डाल दी है, अभी इसके साथ ही मैं दो लाल मिर्श में डालूँगी, तो आप अपने पानी के अकॉर् माणी के मचाले बना रही है और दितने आपको मेसाले बनाने हो पानी के तो आप मचाले बढोड़ाते चेले जाए, और यहां पर मैंने इसे अच्छे से all 열 आए हूं दो भूट यहां पर घृद्ध को संदोगागों तरे साल्ट श्राल लगें। अधोरे ज़नार्थ को स्की fundamental है तो कि भूव नी हमें पूटे हैं, कि मुन्नी को अध είναι कि उन्स कला, सकते इसे मैंने इसके पाउडर बना लिये हैं तो यहां हमारे कांजी के जो मशाले है वो रेडी हो गया है तो इसे मैं मिक्स करके आपको दिखा रही हूं ऐसे मशाले रेडी हो गया है तो चलिए पहले हम इसके जो पानी है उसे हम रेडी कर लेते हैं तो यहां पर मैं मसाले में मसाले में जाले कर दोंगी , मैं Apr´s मसाले नमक सबस्क्राइब तो झाले है तो अगर प्रूक है दोंगी। अगर घाले कने चान्य केट मसालें सब्सक्राइब पूर्ण रोगते हैं नहीं करका अगर जाता अग्याँ जाथ step 3 to 2 बच्छमच आदे लगति mode कर दिया हैं और हाफ इस्पून और टेस्ट करके देख लीजिए ज्यादा कम हो तो आप फिर से चेक करके आप उसमें आड कर सकते हैं और इससे ठखके हमें पपरे से आप ढग दीजिए अगर घर के अंदर आपको रखना है तो और कम से कम दो दिन के लिए लोग रखते हैं मै तो एक ही दिन सुबह करती हूं और शाम में मैं यूज करती हूं तो मैंने पकपरे हटा कर उसे धूप में रख दिया था तो आप धूप में रख दीजिए ऐसे इसे कम बनानी के लिए कम से कम दो से चार दिन तक लगते हैं पानी बनाने में और अच्छे से उसे पानी को ब था नए इसके बार कर छोड़ दिया था इसके पानी को निकलने के लिए हैं जार में डाल करके ऑव इसके मैं पेश्ट बनाने वाली हूं तो पेश्ट न नापको बहुत बारिक नहीं पीछनी है इसे थोरी मोघी पीछनी है तो मैंने हandisesti यहापनी तो मैंने पेंने यह आंपर जाँ पानी युड़ेँ को आपको जाँ नहीज ठीजिए पानी जाँ, यसको डालो के हैं आप 10 को फेष्ट में बना लिया देख सकते हैं थोड़ी मोटी पेष्ट है बारीक, एकड़ाल नहीं करनी है कर यहांपे मैंने लिसनी होजाए और यान को ड्ल दीया है करें और और हिंग यहां पर मैंने हिंग डाल दीया है अब आपको stand up , आभ इससे को है चाहि और एट मिक्स फटना है उसे इतना हमिरic फ्लप्पी हो जाए और मतलब यह फूले अच्छे से तो इसको फूलने के लिए आपको बहुत ही अच्छे से फिटना जैसे बहुत लोग इसमें Soda एड़ करते हैं विसे मतलब Foods कर आपको बनाने के लिए लेकिन ये बहुत ही अच्छे हाथों से अगर आप फेटे तो इसके श्वाथ बहुत ही अच्छे होते हैं अगर देख सकते हैं जितने थे डाल एकदम से फूल जाते हैं जैसे ही जैसे आप फेटेंगे न वैसे वैसे फूल जाएगी फ्लपी होगी तो फुलफुल गड़के जितने थे उससे ज्यादा आपको दिखने लगेंगे तो यहां पर मैं अच्छे से फेट रही हूँ और पानी अगर आपको बहां तापकी नहीं चल रही हो तो आप हलका सा पानी का छीटा दे सकते हैं अगर हाथ चल रही हो दाल के सब्सक्राइब करेंगे और दस मिनट के बाद देख सकते हैं कि जितनी दाल थी वह फूल गई है अब हम यहां पर उसके छोटे-छोटे बड़े जो हैं वह हम कंजी बड़े जो हैं बनाने के लिए छोटे-चोटे गोल-गोल बड़े डालेंगे जैसे आप कड़ी के लिए बड़ी बनाते जाने हैं आपको और गैस की फ्लेम को यहां पर आपको मेडियम रखनी है और को बहुत जादा हीट नहीं कीजिएगा अगर बहुत हीट हो गई है तो फिर जैसे ही आप बड़े डालने सुरू करेंगे तो पैसे वाले जो बड़े होंगे वो नीचे से जलने ल लेना है तो मैं वही कर रही हूं और देख सकते हैं जब तक यह फ्राइब हो रही है अगर आपने मेरी वीडियो को अभी तक लाइक सियर और कॉमेंट नहीं किया है तो फ्रेंड प्लीज कीजिए और मेरे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वेल का इकन को क् जैसे यह फ्राइब हो जाएंगे तो इन्हें आमें वहाँ पर अड़ कर देना है उस पानी में डाल देना है और कम से कंब एक घंटे के लिए आपको इसको फूलने के लिए छोड़ देना है उसमें अगर आपके पास टाइम नहीं है तो फिर आप 30-35 मिनट में भी आप उसको निकाल सकते हैं लेकिन अगर आपके पास समय हो तो आप घंटे के लिए आराम से उस्याधे पानी में उसे आपको छोड़ देना है जिससे कि यह उसमें जाकर के जो पानी यह पड़े जो है वो प तो यहां पर मैंने इसे डाल दिया है पानी में और इसे अच्छे से मिक्स करके छोड़ दीजिए इसे ढख करके तो मैंने आप इसे डाल दिया है अभी आप देख सकते हैं नीचे है और जब हम बाद में देखेंगे तो यह देखिए कैसे फूल गई है कलर भी चेंज हो गय तो चलिए अब हम कांजी वरे बनाने शुरू करते हैं तो यहां पर मैं हाथों से थोड़ा थोड़ा दबा करके इसके पानी निकाल लूँगी ज्यादा कसके मत दबाईएगा नहीं तो तूट जाएगी वो और इस तरह से हलकेल के हाथों से दबा करके इसके जो पानी है एक् कहुंप कांजी के साथ मेरी के सांगर में नहीं था जगाड़ा करते हैं अब चलिए यहाँ दोड़ा रखा यहां पर मैंने पानी दूप में रखह था जोड़ दिया था हक्व्य हसumes हमाँ यूश के तो ठीक है कमतल उसेदो में समय हो तो दो दो तक जरूर उसे इसे ही रख दीजिए दूप में ही दूप में उसे जरूर दिखाईए और नहीं तो कम से कम सुबा से लेकर शाम तक भी धूप लगने दीजिए लेकिन जैसे यह दूप लगती है वैसे इसके टेश्ट काफी अच्छे होते हैं और यह हमारे डायेशन के लिए अछ Hayır होते हैं तो इसे किसी भी मॉशन में बनाय और खाए जा सकते हैं बहुत ही अच्छ च्छ लगते हैं यह यहां पर मैंने इसमें बडर डाल दी हैं और और इअब आच्छ इसे मिक्स करने के बाद है इसे अच्छ से मिक्स कर लीजिए और इसे आप फ्रीज में रखकर तीन से चार दिन आराम से खा शकते हैं यह काफी टेश्टी बनती है यह और चलिए अब हम इसे क्या करते हैं कि बाउल में या प्लेट में जो भी अगर आपको शर्व करना है जैसे आप इसे सर्व कर सकते हैं तो मैं भी डाल लूंगी इसे और आपको दिखाती हुए बुंद कर को भी डाल सकते हैं तो काफी आपको बाहर का टेश्ट लगेगा या पिर अगर आपको घर में खाना है तो आप काच बाॉल में भी दाल सकते हैं प्लेट में डालीए और शर्व कीजिए तो खाने से और टेश्टसे मतलब है बस जैसे परोशना हो परोशिये और खाइए अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक से और कॉमेंट कीजिए चैनल पर अगर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वेल का इकन को क्लिक कर दीजिए मेरे ने ने वीडियो देखने के लिए और ये मैंने हुली स्पेशल कांजी बड़े बनाया है अगर आपको अच्छे लगे हो तो कॉमेंट करके जरूर बताईए आप नए है तो मेरे चैनल पर विजिट कीजिए आपको इस तरह की बहुत सारी वीडियो मिलेगी जो आपके लिए काफी हेलफुल होगी अगर आप व जो ब स्पयर च outta लंफुल हो आपको जिती है से हम विपने सारी जर्क यर्मिट रिए ऐसेते हैं?